Suspense, drama, thriller, action, drugs, सब कुछ आप लोगों को मिल जाएगा इस अकेली सीरीज में। तो पिछले वाला लॉकडाउन चल रहा था, मैंने अपने एक फ्रेंड से पूछा कि भाई मेरे को कोई अच्छी सीरीज का नाम बताओ। उसने नाम लिया ozark का। I was like ozark कितना घटिया नाम है, सीरीज कितनी घटिया होगी। तो मेरा एक पेज है, वहां पे करीब मेरे 45,000 करीब फॉलोअर्स है। वहां पर मैंने सेम क्वेश्चन डाला कि कौन सा शो देखना चाहिए और बहुत सारे लोगों का आंसर आता है ozark, ozark, ozark. फिर भी मैंने इस सीरीज को नहीं देखा। फिर बाद में मैं ऐसे ही जस्टिन बीबर की एक लाइव स्ट्रीम को देख रहा था और उस लाइव स्ट्रीम में बात हो रही थी ozark, ozark, और वो लाइव स्ट्रीम देख के मैं बहुत ज्यादा क्यूरियस हो गया और मैंने सोचा अब तो देख ही लेते हैं क्या है ऐसा सीरीज में। और जब मैंने ozark देखा तो लिटरली मुझे लगा क्यों नहीं देखा मैंने पहले। तो सबसे पहले मैंने जब इसमें ड्रग वाला एंगल देखा तो मैं तुरंत कंपेयर करने लगा ब्रेकिंग बैड से। बट यहाँ पे जो सीरीज की कोर स्टोरी है वो ब्रेकिंग बैड से बिल्कुल हटकर है। दोनों में अगर कॉमन चीज होती है वो होती है ड्रग्स एंड वॉर। अब हम इसकी मेन स्टोरी की बात कर लेते हैं। तो इस शो का जो मेन लीड होता है उसका नाम होता है मार्टी। वो ना चाहते हुए ड्रग लॉर्ड्स के चक्कर में फंस जाता है। यहाँ पे मार्टी ना तो ड्रग्स की स्मगलिंग करता है ना ही इस बिजनेस से उसका कोई रिलेशन होता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन आता है वो फंस कैसे जाता है? उसके दोस्त के कारण। होता यह है कि जो मार्टी होता है वो बिल्कुल सिंपल सा बंदा होता है और उसका जो काम होता है वो होता है इन्वेस्टमेंट का। होता यह है कि जो मार्टिन का फ्रेंड होता है वो ड्रग लॉर्ड्स का पैसा इन्वेस्ट करने लगता है और ये मार्टी को पता नहीं होता। पता जब चलता है जब उसके फ्रेंड को मार दिया जाता है। और यहाँ से कहानी स्टार्ट होती है सर्वाइवल की। यहाँ पे मार्टी जैसे तैसे ड्रग लॉर्ड को कन्विंस कर लेता है कि मैं आपके काले धन को व्हाइट में कन्वर्ट कर दूंगा। अब शिकागो में रहने वाला मार्टी सब कुछ बेच बाच के चले आता है ozark और यहाँ पे मार्टी पूरे डेडिकेशन के साथ लग जाता है मनी लॉन्ड्रिंग में। तो ये थी इसकी कोर स्टोरी। अब हम बात करते हैं कि ozark में आखिर देखने लायक है क्या और ऐसी क्या चीज है इस शो में जो इस शो को बहुत ही अच्छा बनाती है। तो ozark एक ऐसा शो है जिसने लगातार हर सीजन के बाद खुद को ग्रो किया है। इसमें बहुत सारे सपोर्टिंग एक्टर्स आए और चले गए, बट जो मेन बेस बनाकर रखा है वो है इस शो की मेन लीड्स और उनका परफॉर्मेंस। ozark की स्टोरी में हम लोग लोगों को ग्रीड एंड पावर के लिए चेंज होता हुआ देखते हैं। तो ozark बहुत टाइम से एमी अवार्ड्स का चहीता बना हुआ है और ये जो फोर्थ सीजन है वो इसका लास्ट सीजन है जो कि हमें एक्साइटेड करता है कि आखिर वर्ड फैमिली का अंत कैसे होगा। तो बहुत सारी टफ से टफ सिचुएशन बनती आ रही थी वर्ड फैमिली के सामने, बट वो कोट है ना, मौत के मुंह से बाहर आना, वर्ड फैमिली के लिए बहुत ही अच्छे से इंप्लीमेंट होता है। क्योंकि इस सीरीज में बहुत सारे ऐसे मोमेंट आते हैं जहां पे लगता है कि इस फैमिली का अंत आ गया है, बट वहां पर जब कुछ ऐसा लगता है कि सब कुछ फिनिश हो गया है, मार्टी कैसे उन सब चीजों से बाहर निकलता है वो देखना बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होता है। और ये भी देखना इंटरेस्टिंग होता है कि कैसे एक नॉर्मल फैमिली ozark की सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंसिंग फैमिली में से एक बन जाती है। आपको इस शो में बहुत अच्छे से ट्यूटोरियल मिलता है कैसे मनी को लॉन्डर किया जाता है, करना नहीं फंस जाओगे। और मार्टी देखते ही देखते कैसे ड्रग लॉर्ड नवारो का पूरा पैसा मनी लॉन्डर करने लगता है और मार्टी बन जाता है कसिनो का मालिक, स्ट्रिप क्लब का मालिक, और ozark में बहुत सारी चीजें उसके अंडर में जाती है। और यहाँ पे बर्ड फैमिली कैसे FBI और ड्रग लॉर्ड के बीच में प्ले करती है वो भी देखना काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होता है, जहां पर एक तरफ ड्रग लॉर्ड की बात ना मानने पर उनकी जान खतरे में है और दूसरी तरफ FBI भी उनके पीछे हाथ धोकर पड़ी हुई है, जहां पर उनकी बात ना मानने पर भी उनकी जान खतरे में है। और ये सब चीजें जो हो रही है उनके बीच जो बर्ड फैमिली के बीच में टेंशन क्रिएट होता है उसको आप फील कर सकते हैं, और कैसे बर्ड फैमिली नॉर्मल फैमिली से खतरनाक फैमिली बन जाती है वो भी देखना बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होता है। इस शो में बहुत सारे सपोर्टिंग एक्टर्स है, बट मेरे फेवरेट सपोर्टिंग एक्टर की बात की जाए वो है रूथ, जो कि एक 16 इयर्स की टीनेज लड़की है और बहुत ही ज्यादा चंट चलाक। वो छोटी सी एज की लड़की इतनी दम रखती है कि पूरे ozark के ड्रग कार्टेल को अकेले हैंडल कर सकती है। और मुझे रूथ के कैरेक्टर का बोल्ड होना मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद आया। रूथ की लाइफ की जो स्टोरी होती है वो लिटरली बहुत सैड होती है, जहां पे उसके साथ रहने वाले लोग धीरे धीरे करके निपटते जाते हैं। बट एक चीज मुझे बहुत ज्यादा पसंद आई उस कैरेक्टर के बारे में कि इतनी सारी चीजें होने के बावजूद भी वो कैरेक्टर कभी वीक नहीं पड़ता। और सीजन 4 पर रूथ का कैरेक्टर अपने पीक पर आ चुका है। तो सीजन 4 में मैक्सिकन कार्टेल का ड्रग लीडर नवारो मार्टी और वेंडी को एक इम्पॉसिबल सा टास्क देता है। तो अगर आप लोगों ने नार्कोस देखा होगा तो आप लोगों को पता होगा कि जो ड्रग कार्टेल्स होते हैं वो आपस ही में भिड़ते होते हैं। अगर बाहर के लोग कम पड़ जाते हैं तो फैमिली में भी इंटरनल वॉर होने लगती है। उनका मुद्दा यही होता है कि उनको मेन लीड बनना है कार्टेल का। और यहाँ पे जो नवारो होता है ड्रग कार्टेल का लीडर, उसको बहुत अच्छे से पता है ये चीजें उसके साथ भी होने वाली है। तो यहाँ पे जो नवारो होता है वो मार्टी और वेंडी को टास्क देता है कि वो FBI से नेगोशिएट करे कि इसके पूरे गुनाहों को माफ कर दिया जाए और इसके बदले वो अपने कार्टेल का धंधा बंद कर देगा। बट यहाँ पे चीजें जितनी सुनने में सिंपल लग रही है उतनी सिंपल होती नहीं। यहाँ पे एंट्री होती है नवारो के कजिन की, जिसका नाम होता है जावी, जो कि लिटरली सबसे ज्यादा डेंजर होता है। और जो नवारो होता है ड्रग कार्टेल का लीडर, उसको सबसे ज्यादा खतरा उसी से होता है। सोचो वो बंदा कितना ज्यादा खतरनाक होगा जिससे एक ड्रग लॉर्ड तक डर रहा है। तो सीजन 4 में आपको जावी का रोल देखने में काफी ज्यादा मजा होने वाला है। जावी की एंट्री जब भी स्क्रीन पर होती है एक टेंशन सा माहौल क्रिएट हो जाता है। बट बोलते हैं ना कि अगर कोई कैरेक्टर आपको नफरत करने में मजबूर कर देता है तो उस कैरेक्टर ने बहुत ही अच्छी एक्टिंग करी है। सेम मैं बोलना चाहूंगा जावी के लिए। कुल मिलाकर अगर बोला जाए तो सीजन 4 बहुत ही ज्यादा अनएक्सपेक्टेड था। यहाँ पे हर सीजन की तरह सीजन 4 ने अपने आप को ग्रो किया है। इस सीजन में आपको कुछ मेजर कैरेक्टर्स की डेथ भी मिलने वाली है जिनके बारे में आपने सोचा भी नहीं होगा और शायद वो आपके फेवरेट्स हो। और एक चीज और मैंने नोटिस करी है कि जब एपिसोड खत्म होता है तो लास्ट में रैप डाला गया है, जो कि लिटरली सिचुएशन के साथ काफी अच्छा मैच करता है। तो 7 एपिसोड के साथ इसका लास्ट सीजन हमारे सामने बहुत सारे क्वेश्चन छोड़कर चला गया है, जो कि हमें इसके पार्ट 2 में ही मिलने वाले हैं। यहाँ पे मैं अपना छोटा सा एक ओपिनियन देता हूँ। अगर आप लोगों को सस्पेंस भरी सीरीज पसंद है, जहां पर सीरीज में अपने फेवरेट कैरेक्टर को देखने के बाद आपको लगता है कि ये बंदा कल का सूरज देख पाएगा कि नहीं देख पाएगा, अगर आप लोगों को पसंद है बहुत सारे ट्विस्ट्स एंड टर्न्स, जहां पे आप लोगों को हर मोड़ पर टेंस से भरे मूवमेंट मिलने वाले हैं, बट वो टेंस से भरे मूवमेंट ही आपके एक्साइटमेंट का कारण बन जाते हैं। अगर आप लोगों ने नार्कोस देखा है और आपको ड्रग्स, कार्टेल इन सब चीजों में इंटरेस्ट है तो ये सीरीज आप लोग के लिए है। और एक चीज और मेंशन करना चाहूंगा, अगर आप लोग के अंदर पेशेंस की कमी है तो ये सीरीज आप लोग के लिए नहीं है। मतलब ऐसा कि 2-3 एपिसोड देखे उसके बाद बोल रहा है कि यार फालतू में रिकमेंड कर दिया। आप लोगों को करीब 4 से 5 एपिसोड देखने पड़ेंगे, उसके बाद ही आपको मजा आने वाला है इस सीरीज को देखने का। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।